हेलो गाइस, स्वागत है आपका लोगो डिज़ाइन हिंदी में। मैं हूँ ओम और आज हम लोग सीखेंगे RGB versus CMYK। कुछ दिनों पहले गौरव सिंह बोरा जो है उन्होंने हमसे हमारे यूट्यूब चैनल पे पूछा था कि RGB और CMYK में क्या फ़र्क होता है। तो आज का जो वीडियो है वो इसी क्वेश्चन पर आधारित है। आज यार थोड़ी तबीयत मेरी ख़राब है, इसीलिए मैं आज वीडियो नहीं कर पा रहा हूँ। प्लीज़ आज के दिन वॉइस ओवर से काम चला लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं difference between RGB and CMYK। मान लो ये एक टीवी है और आप उस टीवी पर कुछ चला रहे हो। समझ लो मेरा मेरा चैनल ही चल रहा है, मेरा वीडियो चल रहा है उस टीवी पर। और जब आप टीवी के स्क्रीन के बहुत नज़दीक चले जाते हो तब आपको कुछ इस प्रकार के पिक्सल्स नज़र आते हैं। तो ये सारे पिक्सल्स हैं जो इमेज को बनाते हैं। हज़ारों करोड़ों अरबों खरबों जो पिक्सल्स होते हैं वो इमेजेस बनाते हैं और जैसे जैसे पिक्सल्स चेंज होते हैं इमेजेस भी चेंज होती हैं, इसीलिए हमें वीडियो दिखता है। ये जितने भी सारे पिक्सल्स आपको नज़र आ रहे हैं इनमें से हर एक pixel के तीन सब पिक्सल्स होते हैं और उन तीन सब पिक्सल्स के जो कलर होते हैं वो होते हैं रेड, ग्रीन और ब्लू, RGB. तो ये जो RGB color mode है वो सिर्फ स्क्रीन्स के लिए बना हुआ है। बहुत से नए डिज़ाइनर हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि CMYK क्या है और RGB क्या है, मतलब ये कैसे काम करता है, वो कैसे काम करता है। तो आज आपका जो कंफ्यूजन है वो यहाँ पर क्लियर होने वाला है। ये जो तीन सब पिक्सल्स होते हैं जब एक दूसरे के साथ मिलते हैं तब कई सारे कलर्स को जन्म देते हैं। मेरे कलर theory में मैंने बताया था कि एक कलर जब दूसरे के साथ मिक्स होता है तो किस तरह से तीसरा कलर बनता है। यहाँ पर भी वैसे ही कुछ होता है। जब रेड ब्लू में मिक्स होता है तब मैजेंटा मिलता है, ब्लू ग्रीन में मिक्स होता है तो सियान मिलता है, और ग्रीन जब रेड में मिक्स होता है तो येलो मिलता है। और ये तीन कलर जब एक साथ आ जाते हैं तो कलर हो जाता है प्योर वाइट। तो RGB जो कलर मोड है वो सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन के लिए बना हुआ है, चाहे वो टीवी हो, टैब हो, मोबाइल हो या किसी और प्रकार की डिजिटल स्क्रीन। आगे बढ़ते हैं CMYK की तरफ। CMYK colour mode obviously printing के लिए यूज़ होता है।
जब आप कंप्यूटर से कुछ प्रिंट करने का ऑर्डर प्रिंटर को देते हैं तब प्रिंटर क्या करता है कि उसमें जो चार अलग-अलग कलर की जो इंक्स होती है, जिनमें से एक होता है सियान, दूसरा मेजेंटा, तीसरा येलो और चौथी जो होती है वो ब्लैक। तो प्रिंटर क्या करता है, इन सबको एक एक करके उस जो वाइट पेपर होता है उसके ऊपर प्रिंट करता है छोटे-छोटे डॉट्स में। जिस कलर के डॉट्स बड़े होते हैं उतना ही वो कलर ज़्यादा रिप्रेजेंट होता है और जितने सारे कलर्स एक दूसरे पर ओवरलैप होते हैं तब इमेज जो है वो डार्क बनती जाती है और आखिर में वो ब्लैक हो जाती है। अरे डरो मत, ये कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है, बहुत सी सिंपल सी बात है। थ्योरेटिकल में मत जाओ, प्रैक्टिकल में जाओ। रट्टा मार के कहीं पर जाके एग्ज़ाम नहीं देना है आपको, आपको सिर्फ बात समझ कर लेनी है। तो बात अच्छी तरह से समझ के लो कि RGB जो होता है वो डिजिटल यूज़ के लिए होता है, वेब यूज़ के लिए। आप समझो आप कोई वेबसाइट डिज़ाइन कर रहे हो तो वो होनी चाहिए RGB मोड में। या फिर आप समझो एक ईमेलर आप डिज़ाइन कर रहे हो तो उसका भी कलर RGB हुआ तो चलेगा, क्योंकि वो तो प्रिंट होने वाला है नहीं। और CMYK के जो मोड है वो printing के लिए यूज़ किया जाता है। जब आपको कुछ प्रिंट करना होता है, जैसे कि ब्रोशर, बिजनेस कार्ड या फिर टी शर्ट डिज़ाइन या फिर कुछ भी जो आपको प्रिंट करना होता है, तब आपको CMYK मोड ही यूज़ करना है। देखिए, कई बार प्रॉब्लम ऐसा होता है कि जो लोग नए होते हैं, जिनको पता नहीं होता कि CMYK और RGB में क्या फ़र्क है, वो लोग क्या करते हैं कि जो डिज़ाइन RGB color mode में बना है वो लेकर प्रिंटर के पास चले जाते हैं और printing करते हैं और फिर बाद में कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार स्क्रीन पर तो ये डिज़ाइन अच्छा दिख रहा है, लेकिन प्रिंट होके आ रहा है तो उसके कलर्स अलग दिख रहे हैं, बड़ा ही अजीब दिख रहा है। तो ये क्यों होता है? आपने जो आपके सॉफ्टवेयर का जो कलर मोड है वो RGB रखा था, तो जब भी आप कुछ डिज़ाइन करोगे तो पहले ये डिसाइड करो कि जो डिज़ाइन है वो प्रिंट होने वाला है या फिर सिर्फ वेब या स्क्रीन तक ही सीमित है। अगर वो प्रिंट होने वाला है तो आपको जो आपके सॉफ्टवेयर का जो कलर मोड है उसे CMYK रखना होगा। और अगर वो सिर्फ वेबसाइट या फिर कंप्यूटर या फिर प्रेजेंटेशन के लिए सिर्फ स्क्रीन से रिलेटेड चीज़ों पे वो अगर दिखने वाला है तभी आप RGB मोड यूज़ करेंगे। तो आज का जो क्वेश्चन था वो बहुत ही इजी था, इसका मतलब क्वेश्चन इजी तो उसका आंसर भी इजी। इसीलिए यार आज वीडियो भी छोटा है और मेरी तबीयत भी ख़राब है। अगर आपको वीडियो पसंद आ गया हो तो यार प्लीज़ लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करना मत भूलो। अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, मैं उसका आंसर डेफिनेटली करूँगा। ठीक ठाक होके मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।